अच्छा बुरा वक्त आता है रिलेशन्चिप में, मुझे लगता है वो हम दोनों के साथ ही उसको फिनिश कर दिया, तो मुझे लगता है कि मुझे डिसकस नहीं करना है आसिम रियाज ब्रेक अप से पहले तक ऐसे नहीं थे, ब्रेक अप के बाद आसिम ऐसे हो गए है और अब कुछ इस तरीके से रियक्शन्स दे रहे हैं खदरोगी खलाडी में आसिम की लडाई जो हुई है और रोहिशेटी के साथ जो उनका बरताव रहा शो से निकाले गए वो उनके इस अवतार पर, उनके इस गुसे वाले अंदास पर जब पूछा गया हिमान्शी खुराना से सवाल और कहा गया उन से कि क्या वो ब्रेक अप के बाद ऐसे हो गए हैं क्योंकि लोगों का तो ये कहना है तो हमान्शी ने ऐसा कुछ बयान दिया है दरजल हमान्शी कहती हुए उने जराई हैं कि वही हमने साइलेंस चूज करा हुआ है मैं कुछ नहीं बोलूंगी आसम को लेकर ये साफ है हम दोनों की भी जो बिरिष्टा था वो था अब हम दोनों ही इस पर कुछ नहीं बोलना चाहते अगर आज मैं कुछ बोल दू और अगर आसम ने कुछ ना बोला हो तो ये सही नहीं होगा और अगर आसिन कुछ बोल दे और मैं ना बोलूं तो ये भी सही नहीं होगा इसलिए silence ही है मेरा जवाब इन सब चीजों के लिए भाई ये मानशी कुराना का तो साफ तर पर यही कहना है कि वो इस पर कुछ भी नहीं बोलेंगी अब आप बताएं नीजी गॉर्मिन सेक्शन के जरिये आपकी क्यारा है इन सब पर और ऐस तो आपडेट्स के लिए चाहना को सब्सक्राइब कर दें सब्सक्राइब नाव फर आल लेटेस्ट एंड ट्रेंडिंग अपडेट्स